नमस्का दोस्तों राधी राधी ओसम कलेक्टिप्स में आप सभी का एक बाफिर से बहुत बहुत स्वागत है यह दोस्तों आज हम फिर उपस्तित है एक महत्पूर्ण जानकारी के साथ आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि सपने में कन्या को देखना या सपने में किसी छोटी बच्ची को देखना या सपने में छोटी बच्ची को बोद में लीना या इसी प्रकार के और भी सपने जोकी बच्ची से रिलेटेड हैं आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक बेहर इंट्रेस्ट दोस्तों सपने हमारे भविश्य का आईना होता है, सपने हमें सुप शंकेत भी देते हैं, तो कुछ सपने हमें अशुप शंकेत भी देते हैं, ऐसे में दोस्तों आये जानते हैं कि सपने में बच्ची या कन्या को देखने का क्या मतलब होता है, कभी-कभी सपने में छोटी ब अवस्थाओं में आप देख सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पर आपको कन्या से जुड़ी विविन अवस्थाओं के बारे में आज बताने जा रहे हैं, सबसे पहले बात करते हैं सपने में कन्या को देखना, दोस्तों कुछ लोगों के सपने में छोटी कन्या या छोटी लड़क अगला जो सपने है वह है सपने में किसी छोटी बच्ची को देखना अगर आप सपने में किसी छोटी बच्ची को देखते हैं तो यह सपना बेहद सुप सपन माना जाता है सपने जोती सास्ति के नुसार क्योंकि ऐसा सपना इस बात की और संकियत करता है कि आपके कारे छेतर म सपन में देखते हैं कि कोई चोटी बच्ची आपकी गोध में खेल रही है या उसे में गोध में उठा रखे हैं तो ऐसा सपना भी बहुत सब्सब्स मान जाता है क्योंकि ऐसासपना इस बात की र Kingdom करता है कि आपको बहुत चल्ड शफलता प्राप्ट होने वाली हैं या आपको कोई सुख समचार की प्राप्ती हो सकती है वहीं दोस्तों अगर कोई व्यक्ति सपने में छोटी बच्ची को हसते हुए देखता है तो इसका क्या मतलब होता है अगर आप सपने में छोटी बच्ची को हसते हुए देखते हैं तो ऐसा सपना भी बहुत सुग माना ग कजिया की और शक्रिक करता है कि आपको खुशिया आने वाली है आपको लाग मिलने वाला है, वही दोस्तों, अगर कोव्यक्ती सपने में कन्या को जर्म देते हुए देखता है, तो इसका सपना घर में खुशियां ले कर आता है है आपके घर में बोहत जल्द कोई नंहा मैं माने वाला है अग्ला जो सपने हां वह सपने में कन्या को खाना खिलाते हुए देखना अगर आप सपने में कन्या को भोजन कराते हुए देखते हैं तो ऐसा सपना भी बेहत सुब शुपन माना जाता है क्योंकि कन्या को भोजन कराना हमारे हिंदु धर्वन की पर्मपरा है जो की बेहत सुब माना गया है ऐसा सपना घर मे शुक्ष, शांती और सम्रिधी लेकर आता है इसके विपरित दोस्तों अगर कोई व्यक्ती सपने में कन्या को रोते हुए देखता है तो इसका क्या मतलब होता है अगर सपने में आप कन्या को रोते हुए देखते हैं तो यह एक बेहत याशू भी शवपन माला गया है क्योंकि ऐसा सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि आपके जीवन में कश्ट आने वाले हैं आपका स्वस्त खराब हो सकता है और आपको कोई निराशा मिलने वाली है अगर आप देखते हैं कि सपने में कन्या को गुसे से देखते हैं तो ऐसा सपना भी शू माला जाता है क्योंकि ऐसा सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि आपके उपर इश्वर की कृपा बनी हुई है जिससे आपके विगडे कारिश अभी बनने वाले हैं और आपके जीवन में शुक्रा आने वाला है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने करन्या से जुड़ी विभिन अवस्थाओं जो सपने में हम देखते हैं उसके बारे में बात किया तो दोस्तों कैसी लगी हमारी आज की जानकारी अगर आप सभी को हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक का सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूले धन्यवाद दोस्तों राधे राधे